दोस्तों, बॉलीवुड के सुपरस्टार Akshay Kumar की फिल्म सूर्यवंशी को रिलीज हुए आज सिनेमाघरों में तीसवां दिन चल रहा है और फिल्म अभी भी धमाकेदार कमाई कर रही है। और वहीं अंतिम सलमान खान की पिछले शुक्रवार को रिलीज हुई थी, ये फिल्म सिनेमाघरों में अभी भी अच्छी कमाई कर रही है और फिल्म को आज नौवां दिन चल रहा है। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Sunil shetty साहब के बेटे Ahan Shetty की फिल्म तड़प, जो कि कल ही सिनेमाघरों में रिलीज हुई है, इस फिल्म ने भी रिलीज होते ही धमाकेदार कमाई करना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों, बात करने वाले हैं इस वीडियो में इन तीनों फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो दोस्तों, अगर सबसे पहले बात करें हम फिल्म तड़प की, तो तड़प फिल्म दर्शकों को खूब पसंद आ रही है और फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई की है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मिलन लूथरिया के डायरेक्शन में बनी है ये फिल्म और फिल्म में Ahan Shetty के साथ Tara Sutaria भी अहम किरदार में है। बात की जाए फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि फिल्म को लगभग 2100 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। 1700 स्क्रीन मिले हैं इस फिल्म को इंडिया में और लगभग 400 स्क्रीन मिले हैं इस फिल्म को ओवरसीज में। तो अगर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो अपने पहले ही दिन चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया है, यानी कि जो ओपनिंग है Ahan Shetty की वो बेहतर से बेहतर आप कह सकते हैं, क्योंकि इसके अलावा जो साल 2021 में जितनी भी फिल्म रिलीज हुई है इतनी अच्छी ओपनिंग नहीं की है। यहाँ यहाँ तक कि सलमान खान की फिल्म ने भी चार करोड़ साठ लाख रुपए की ओपनिंग की थी, तो चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए की ओपनिंग की है Ahan Shetty की फिल्म तड़प ने। बात की जाए दूसरे दिन की, यानी कि आज की, तो आज फिल्म और भी ज़्यादा कलेक्शन करने वाली है, क्योंकि फिल्म को अच्छे रिव्यू मिले हैं और यंगस्टर्स को ये फिल्म बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है। तो फिल्म का जो कलेक्शन है आज का सैटरडे का, वो लगभग लगभग छः करोड़ रुपए होने वाला है और फिल्म का दो दिनों का total box office collection India में दस करोड़ के पार होने वाला है। अब यहां पे अगर बात करें हम फिल्म अंतिम की, तो अंतिम फिल्म ने भले ही धीमी शुरुआत की थी, लेकिन उसके बाद फिल्म ने अच्छा कलेक्शन किया। सलमान खान, आयुष शर्मा की ये फिल्म थी और इसी के साथ साथ महेश मांजरेकर ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया था और इस फिल्म को 3500 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था इंडिया में। और यहाँ पे अगर फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो फिल्म ने आठ दिनों में, यानी कि फ्राइडे तक जो बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो 30 करोड़ रुपए का कर लिया था। बात की जाए सैटरडे की, आज की, यानी कि तो आप कह सकते हैं कि फिल्म 2 करोड़ रुपए आज भी कमाने वाली है और फिल्म का 9 दिनों का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो है वो लगभग 32 करोड़ रुपए होने वाला है। वैसे फिल्म वर्ल्ड वाइड में 45 करोड़ से भी ज़्यादा कलेक्शन कर चुकी है और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हो चुकी है, क्योंकि सलमान खान की अंतिम फिल्म का बजट जो है वो काफ़ी कम है, 35 से 40 करोड़ रुपए इस फिल्म का बजट बताया जा रहा है। तो इस हिसाब से फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई कर रही है और फिल्म हिट हो जाएगी।
अब यहाँ पे अगर बात करें सूर्यवंशी फिल्म की तो दोस्तों सूर्यवंशी को आज तीसवां दिन चल रहा है, लेकिन अभी भी ये फिल्म अंतिम, तड़प, इसके अलावा बंटी और बबली टू, सत्यमेव जयते टू जैसी फिल्मों का तो ये फिल्म सफाया कर चुकी है। हालांकि आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि फिल्म ने उनतीस दिनों में ही एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर लिया था और फिल्म ने तीसवें दिन जबरदस्त कमाई करते हुए लगभग पैंतालीस लाख रुपए की कमाई की है और फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन एक सौ तिरानवे करोड़ पैंतालीस लाख रुपए हो चुका है और फिल्म इकतीसवें दिन यानी कि सैटरडे को आज लगभग एक करोड़ रुपए कमाने वाली है। तो आप कह सकते हैं कि अक्षय कुमार की फिल्म सूर्यवंशी दो सौ करोड़ की क्लब में जरूर शामिल हो जाएगी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर पहले ही सुपरहिट साबित हो चुकी है। तो दोस्तों आपको इन तीनों फिल्मों में सबसे ज्यादा कौन सी फिल्म पसंद आई है कमेंट में जरूर बताइएगा।